Hey guys, welcome back to a new video OB39 update के बाद जो लोग भी Smart Gaga में Free Fire प्ले करते हैं आप लोग ने एक चीज़ नोटिस की होगी के Smart Gaga की Sensitivity कभी बहुत ज्यादा हो जाती थी और कभी बहुत ही कम मुझे भी इस वीडियो को बनाने में 4-5 दिन लग गए हैं बट इस वीडियो में मैं आपको OB39 update के बाद Smart Gaga की Perfect Sensitivity and Key Mapping सेटिंग बताने वाला हूँ Sensitivity, Key Mapping और Custom HD के इलावा भी कुछ important settings होती हैं जिनको apply करने के बाद आप लोग Smart Gaga में BlueStacks की तरह play कर सकते हो Smart Gaga में मैंने कुछ games play की थी जिनके highlighted clips यहां पे मैं आप लोग को play करके दिखा दूँगा इन settings को apply करके आप लोग भी मेरी तरह खेल पाओगे सो चलें guys वीडियो स्टार्ट करते हैं तरहें ठाली कर सकते हैं आप लोगी थी नवी कर लोगा जिनको करे देंदार एए आप लोगा कि मैंवा सब्सक्राब कि थार्ट लेईग्यों फिस भूहिएर खिवा इंदार्ट फिर्वार्ट पेंड मैं लाट इन हम लोगा प्रणीज प्रोड़ी हो प्रीजज से नहीं सैंग अक्रीज़alarıया है प्रणीन नीज़ इन वर्स प्राइब एंध यड वर्स लाइब यह पूस बंध रिस प्रणीर ही जा इंग मेनसी नहीं ते छिया दाव जुब एंग कर देंग यह दूब कर देंग देंग बेस्टें! कर दोलाइब! कर दोलाइब! कर दोलाइब! कज कर दोईश tenusa लद नजाय कर दो बनसिय वाद उ सबस्टे हम अ ganze वा ए सबस्टे खुटी थर्वल्दil अ वे मुँ अवड़ी जय झाल नहाँ प्रूप प्रश धुड़ी जिस प्रूप जिस प्रॉट जया क्यु़ जे लिए जुड़ीग जुड़ी यू सम्तुनिया एम अश्या झाल यू वाँ नहाँ प्रूडीड यू यू सेज़ जिए जए जुड़ी यू जपाँ कि अखर शब्स कर दो मत बिल्स कर दो है कि अ अ वर्स्वाइ बर्स्ट्लडड़ जरेखंग इस्ताइड झाल जरेखंग जरेखंग भॉद्द्ट जरेखंग प्रहुडंग खेलेखंग यूप भॉछ पॉछ वॉग पुजसनों पुशब मुशब धोब दोच दुब नधिश्पना यर दिछ फिछ लाल फुश्प्लुद लाल करदा है फिर्स फ्लाइब डॉबल किल फिर्स फोल आप लोग ने ये करना है कि जो भी स्मार्टगा का वर्जिन आप लोग यूज़ करते हैं उसको उपन करने के बाद उसमें हम लोग फ्री फायर को उपन कर लेंगे अगर आप लोग फ्री फायर की इनगेम सेटिंस को उपन करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास आज़ती है येवाली सेंस्टिविटी गरस ये जो सेंस्टिविटी सेटिंस होती है ये आप लोग ने अपने माॉस के कोडिंग करना होती है यहाँ पे for example मैं जो mouse यूज करता हूँ वो है Fantech का Daredevil X11 यहाँ पे मैं इस mouse की sensitivity यूज करता हूँ 1500 तो अगर आप लोगे पास भी कोई ऐसा gaming mouse हो जिसमें आप लोग 1500 sensitivity को use करते हो याँ फिर DPI value को तो फिर same इसी तरह से आप लोगे ने ये जो sensitivity values होंगी इनको सभी को 100-100 कर देना है लेकिन अगर आप लोगे पास एक ज्यादा DPI वाला mouse हो याँ फिर कोई non gaming mouse हो तो फिर आप लोगे ने इन values को कम ये ज्यादा करके देख लेना है especially journal वाली को ताकि आप लोगे जो sensitivity है वो एक जगा पे सही से सेट हो जाए उसके बाद हम लोग controls में आने के बाद custom maturity को open करेंगे यहाँ भी मैं आप लोगो सिमझाने के लिए अपनी जो custom maturity है उसको reset कर लूँगा आप लोग custom maturity में जितनी चीज़े भी हैं इनको जहाँ भी रखना चाहो आप लोग रख सकते हो बट इसमें दो चीज़े होंगी जिनको आप लोगों ने लाजमी से adjust कर लेना है first of all तो यह करेंगे कि यह जो joystick वाला button है इसके size को हम लोग बिल्कुल कम करके corner पे लगा देंगे इससे यह फाइदा होगा कि आप लोग की joystick जो है वो stuck नहीं होगी और आप लोग smoothly खेल पाऊगे secondly आप लोग ने यह करना है कि यह जो fire button है इसके size को हम लोग 30 रखेंगे और इसकी position को आप लोग ने change नहीं करना fire button का size कम करने से smart gaga में आप लोग के अच्छे drag headshot लगते हैं अभी अगर आप लोग smart gaga की key mapping को open करते हैं तो keys को आप लोग अपने हिसाप से adjust कर सकते हो यह जो WASD वाला button होगा by default यहाँ पे होता है लेकिन आप लोग ने इसको corner में ले आना है उसके बाद यहाँ पे आ जाता है हमारा mouse को lock and unlock करने वाला button इसकी properties को open करने के लिए simply आप लोग इस पे right click करेंगे इसकी properties को open करने के बाद जिस तरह से मैंने यहाँ पे x and y values को रखा हुआ है आप लोग ने same इसी तरह से in values को follow कर लेना है अगर आप लोग वीडियो fast लगे तो आप लोग ने वीडियो को रोक के इन वाली settings को ध्यान से देख लेना है जिन values को मैंने true किया हुआ है same उन values को आप लोग ने true कर देना है उसके बाद guys हमारे पास आज आता है fire button fire button की properties को open करने के लिए simply हम लोग इस पर right click करेंगे और यहाँ पर जो मैंने x and y values रखी हुई है same उसी तरह से आप लोग ने इन values को follow कर लेना है इस तरह से यह settings करने के बाद simply हम लोग save पर click करेंगे और यहाँ पर एक option होगा as an alternative control can also unlock the mouse इसको आप लोग check कर लेंगे इससे यह होगा कि ट्रीड की के साथ साथ आप लोग control key से भी mouse को lock and unlock कर पाऊगे वैसे आप लोग mouse lock and unlock के लिए कोई भी key assign कर सकते हो इस पर मैंने एक dedicated video बनाई हुई है जो आप लोग को description में मिल जाएगी इतना काम करने के बाद simply से आप लोग smart guy को minimize करेंगे and windows icon पे click करके simply search करेंगे control panel control panel में आने के बाद category पे click करके हम लोग यहाँ पे small icons को choose करेंगे यहाँ पे आप लोग को एक mouse वाला section मिल जाएगा जिसको open करने के बाद यहाँ पे third number पे एक option होगा pointer options के नाम से जिसको open करने के बाद यह जो इसकी speed होगी इसको आप लोग ने slow and fast दोनों के दर्म्यान में रख लेना है लेकिन guys अगर आप लोग के पास एक non dpi mouse हो यानि के उसकी dpi बहुत ही कम हो तो आप लोग यहाँ से आगे इसकी speed को बढ़ा भी सकते हो नीचे एक option मिल जाएगा enhanced pointer precision का इसको simply से आप लोग ने uncheck कर देना है sometimes यह होता है कि अगर यह check हो तो आप लोग के कम headshot लगते है apply and ok पे click करके इन settings को आप लोग save करेंगे अभी आप लोग दबारा से smart gaga को open करेंगे free fire को close करने के बाद आप लोग simply यह जो android वाली settings होती है smart gaga की इनको open कर लेंगे नीचे आने पर यहाँ भी आप लोग को accessibility settings मिल जाएंगी जिनको open करने के बाद यह जो large mouse pointer होता है by default off होता है लेकिन आप लोग ने इसको turn on कर लेना है साथी नीचे एक और option मिल जाएगा touch and hold delay का by default इन में से कोई भी option on नहीं होता लेकिन आप लोग ने short वाले को tick कर लेना है उसे के साथ अगर आप लोग smart gaga का android version 4.4.2 यूज़ कर रहे हो तो उसमें developer settings आती है जिनको करना बहुत ज़्यादा जूरूरी है उस पर मैंने एक detail से वीडियो बनाई हुई है जिसका link आप लोग को description में मिल जाएगा अभी आप लोग simply smart gaga के जो emulator वाली settings होती है इनको open करेंगे basic भी आने के बाद ये जो exit option होते हैं इनमें हम लोग exit directly को choose करेंगे उसके बाद अगर आप लोग advance में आते हैं तो dpi जो के most important है इसको हम लोग 240 ही रखेंगे resolution आप लोग कुछ भी रख सकते हो cpu core की बात के जाए तो यहाँ पी हम लोग इसको एक core देंगे अगर आप लोग के PC में 2 core वाला processor लगा हो अगर RAM की बात के जाए परफेक्ट की mapping and sensitivity को follow करते हुए easily free fire को play कर सकते हो फिर भी अगर आप लोग को कोई भी issue आता है या फिर कोई भी चीज अगर मेरी बताई हुई आप लोग को समझ नहीं आई तो आप लोग नीचे comment section में पूस सकते हो मैं कोशिश करूँगा कि आप लोग के हर comment का timely answer कर सकूँ गाइस अगर वीडियो अची लगी हो तो वीडियो को like कर देना और अगर आप लोग चैनल पे new हो तो चैनल को subscribe करके bell icon को all पे set कर देना मिलते हैं फिर इंशाला नेक्स्ट वीडियो में तब तके के लिए अलाहाफिज